Hi guys, welcome to my channel Educationphile. आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं b.ed and teaching exam से रिलेटेड वीडियोज के लिए। प्लेलिस्ट में बहुत सारे वीडियोज हैं और अगर आपको कोई वीडियो सर्च करना है तो आप यहां पे जाके सर्च कर सकते हैं। और जाते जाते बेल आइकन दबाना ना भूलेगा।
Hi guys, welcome to my channel Educationphile. और आज इस वीडियो में हम पढ़ेंगे role of Lord Curzon in Indian education या lord curzon की इंडियन एजुकेशन से रिलेटेड पॉलिसीज क्या थी। ठीक है, तो ये क्वेश्चन कैसे भी आए, आप ये वीडियो देखने के बाद आप अच्छे से अटेम्प्ट कर पाओगे। ठीक है, तो ये पर्टिकुलर वीडियो है b.ed के कंटेम्प्रेरी इंडियन एजुकेशन में। तो जल्दी से देखते हैं क्या थी इनकी पॉलिसीज और क्या क्या काम किया इन्होंने इंडियन एजुकेशन के लिए। तो जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ करके जाना और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, क्योंकि आप यहाँ पे देख सकते हो कि कितने लोग हैं जो बिना सब्सक्राइब करे वीडियो देख लेते हैं। ठीक है, तो ये कहीं ना कहीं डीमोटिवेटिंग सा लगता है यार। तो इनका जन्म हुआ था ग्यारह जनवरी अठारह सौ उनसठ में कैडलेस्टोन हॉल, जो कि एक विलेज है डर्बी शहर इंग्लैंड में। ठीक है, और ये इनकी ये एक्सपायर हुए थे बीस मार्च उन्नीस सौ पच्चीस में लंदन में। ठीक है, इंग्लैंड में है जो कि। तो इनके कई नाम हैं, Lord Curzon, George Nathaniel Curzon, Marquess Curzon. अठारह सौ अट्ठानवे उन्नीस सौ ग्यारह तक इनको कहते थे Baron Curzon of Kedleston. Baron basically एक रैंक है। ठीक है, उन्नीस सौ ग्यारह से लेके इक्कीस तक इनको कहते थे अर्ल कर्जन ऑफ कैडलेस्टोन। तो ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, याद हो तो लिख देना। तो lord curzon को अपॉइंट किया गया था वाइसरॉय ऑफ इंडिया के लिए अठारह सौ अट्ठानवे में। ये कई जगह आपको अठारह सौ निन्यानवे मिलेगा, लेकिन ये मैंने ब्रिटानिका से लिखा है और ब्रिटानिका विकिपीडिया से ज़्यादा जेन्युइन साइट है, तो I am providing अठारह सौ अट्ठानवे। ठीक है, और ये क्या थे, यंगेस्ट वाइसरॉय थे इंडियन हिस्ट्री में। ठीक है, इंग्लैंड के जो भी सारे वाइसरॉय बने थे ये सबसे यंगेस्ट थे। अठारह सौ बयासी से लेके अठारह सौ पचासी तक इन्होंने बहुत ज़्यादा जर्नी करी थी या बहुत ज़्यादा एशिया में घूमे थे। तो इन्हें इन्हें सब कुछ ज्योग्राफिकल रीजन्स पता था, वहाँ की प्रॉब्लम्स पता पता थी और इन्हें पता था कि कहाँ पे रिफॉर्म्स की ज़रूरत है और कहाँ पे सबसे ज़्यादा सुधार लाने की ज़रूरत है। ठीक है, तो इनका ओवरऑल जो कार्यकाल था वो था अठारह सौ अट्ठानवे से लेके उन्नीस सौ पाँच तक, मतलब टोटल सेवन ईयर के लिए वाइसरॉय वाइसरॉय ऑफ इंडिया थे। और इन्होंने सात साल में बहुत ही ज़्यादा काम किया। ठीक है, मतलब हर साल कोई ना कोई नई कॉन्फ्रेंस होती थी, कोई ना कोई पॉलिसी आती थी और डेली या मतलब हर हफ्ते ही कोई ना कोई नया रेजोल्यूशन पास होता था। क्लियर है। और जो भी इंडियन एजुकेशन था उस टाइम, ये उसकी क्वालिटी को एनहेंस करना चाहते थे, क्वांटिटी को उतना ज़्यादा एनहेंस नहीं करना चाहते थे। ठीक है, चलो अब इम्पोर्टेंट स्टेप क्या लिए lord curzon या कौन कौन सी कॉन्फ्रेंस हुई।
तो शिमला कॉन्फ्रेंस हुई नाइनटीन ज़ीरो वन में, इंडियन यूनिवर्सिटी कमीशन आया नाइनटीन ज़ीरो टू में, इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट आया नाइनटीन ज़ीरो फोर में, एंशिएंट मोनुमेंट मोनुमेंट एक्ट आया नाइनटीन ज़ीरो फोर में, partition of Bengal and Assam हुआ नाइनटीन ज़ीरो फाइव में। तो हम इसको यहाँ पे डिस्कस नहीं करेंगे, बाकी ये तीन हम डिस्कस करेंगे क्योंकि ये एजुकेशन से रिलेट करते हैं, ठीक है, और हमारे सब्जेक्ट के लिए ठीक है। क्लियर है? और इसके बारे में मैं लास्ट में थोड़ा बता दूंगा। चलो, तो शिमला कॉन्फ्रेंस बेसिकली क्या थी? शिमला कॉन्फ्रेंस बहुत ही ज़्यादा सीक्रेट तरीके से हुई थी। इसमें प्रोविंशियल डायरेक्टर थे, मतलब जो भी अलग अलग प्रोविंस थे ना उसके डायरेक्टर थे, रिप्रेजेंटेटिव थे क्रिश्चियन मिशनरीज के, और सेलेक्टेड एजुकेशनिस्ट थे, ठीक है। लेकिन इसमें कोई भी इंडियन रिप्रेजेंटेटिव नहीं था और इसीलिए क्या थे, हम भारतीय बहुत ही ज़्यादा इनसे नाराज़ थे और यही इनका क्रिटिसिज्म भी हुआ कि इसमें कोई भी इंडियन पीपल नहीं है, कोई भी मतलब भारतीय लोग नहीं है किसी भी पॉलिसी में। और ये ओवरऑल कॉन्फ्रेंस चली थी पंद्रह दिन तक और इसके जो हेड थे वो खुद lord curzon थे, ठीक है। इस कॉन्फ्रेंस में एक सौ पचास रेजोल्यूशंस या प्रस्ताव को पास किया गया सर्वसम्मति से या यूनैनिमसली, ठीक है। यूनैनिमसली का मतलब है सर्वसम्मति से सभी प्रस्ताव पास किए गए। और इन प्रस्ताव में बेसिकली क्या थे, रिफॉर्म्स लाने थे, सुधार लाना था प्राइमरी एजुकेशन से लेके यूनिवर्सिटी लेवल एजुकेशन तक। क्लियर है? चलो, शिमला कॉन्फ्रेंस में और क्या क्या पॉइंट थे? ये पॉइंट थे कि ब्रिटिश गवर्नमेंट जो भी कंट्रोल है वो इंडियन एजुकेशन पे जारी रखी गई, मनी या पैसे और ज़्यादा खर्च किए जाएंगे एजुकेशन पे जहाँ पे भी ज़रूरत है। जो भी पब्लिक इंस्ट्रक्शन थी, जो भी मॉडल थे, मतलब स्कूल्स के, पब्लिक स्कूल्स के जो सरकारी स्कूल थे वो इंट्रोड्यूस किए जाएंगे और एस्टेब्लिश किए जाएंगे ताकि ये प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस के लिए मॉडल का काम कर सकें, ठीक है। अब जो भी प्रोसीडिंग हुई थी कॉन्फ्रेंस में, जो भी कार्रवाई हुई थी, वो बहुत ज़्यादा इस जो ओवरऑल कॉन्फ्रेंस थी वो डिस्क्लोज नहीं की गई थी लोगों के सामने। तो ये भी एक क्रिटिसिज्म हुआ। हम इंडियन ने समझा कि वो एक कॉन्स्पिरेसी रच रहे हैं और जो भी नेशनलिज्म की भावना है उसको ठेस पहुंचाना चाहते हैं। तो इन्होंने प्राइमरी और सेकेंडरी एजुकेशन के लिए भी कुछ बातें कही। तो प्राइमरी एजुकेशन के लिए क्या कहा कि ग्रांट इन एड और देंगे। चलो then second point है कि abolition of the rule of grant on the basis of school result. तो क्या होता था, स्कूल का रिजल्ट अगर अच्छा आता था तो उन्हें और ज़्यादा पैसे दिए जाते थे, तो इन्होंने ये चीज़ बंद कर दी, ठीक है। इन्होंने कहा कि टीचर्स की ट्रेनिंग करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। इन्होंने कहा कि टीचिंग मेथडोलॉजी और जो भी ओवरऑल करिकुलम है प्राइमरी एजुकेशन में उसको और ज़्यादा अच्छा करने की ज़रूरत है। इन्होंने टीचर्स की सैलरी या तनख्वाह बढ़ाने की भी बात कही, ठीक है, ताकि वो अच्छे से अपना काम कर सकें। चलो सेकेंडरी एजुकेशन के लिए क्या कहा इन्होंने, इन्होंने वही बात कही कि ग्रांट इन एड, पैसे देने की ज़रूरत है, ग्रांट देने की ज़रूरत है ताकि सेकेंडरी एजुकेशन या स्कूल्स जो भी रिलेट करते हैं सेकेंडरी एजुकेशन से वो ज़्यादा अच्छे हो सकें। टीचर्स का क्वालिफाइड होना एज पर क्लास बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। जो भी स्कूल्स को रिकग्निशन मिलना था, मतलब जो भी मान्यता मिलनी थी ना, वो स्कूल को एसेस करके मिलती, मतलब स्कूल का मूल्यांकन या आकलन करके उनको मान्यता दी जानी थी। किसी को भी ऐसे ही मान्यता या रिकग्निशन नहीं प्रोवाइड करनी थी। क्लियर है। इन्होंने कहा कि स्टूडेंट और टीचर्स में एक प्रॉपर डिसिप्लिन होना चाहिए स्कूल के अंदर। सेकेंडरी एजुकेशन में करिकुलम को मॉडिफाई करने की बात कही इन्होंने, टीचर्स की सैलरी भी बढ़ाने की बात कही इन्होंने, और जो गवर्नमेंट स्कूल थी उनको ज़्यादा एस्टेब्लिश करना था, इंट्रोड्यूस करना था ताकि वो प्राइवेट स्कूल के लिए मॉडल बन सके। क्लियर है। चलो then आता है Indian University Commission nineteen zero two. तो इसके चेयरमैन थे सर थॉमस रैले। इनका काम क्या था? इनका काम था कि जो भी ओवरऑल सिचुएशन है यूनिवर्सिटी एजुकेशन में जो भी ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा स्थापित की गई है उनको जांचना, उनको परखना कि क्या क्या रिफॉर्म के क्या क्या रिफॉर्म लाए जा सकते हैं। ठीक है। तो इन्होंने पाया कि टीचिंग को सुधारना या रिवाइज करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इन्होंने कहा कि जो भी यूनिवर्सिटी का क्षेत्राधिकार है उसको फिक्स किया जाना चाहिए, ठीक है, और नई यूनिवर्सिटीज नहीं बननी चाहिए। ठीक है, जो भी ओवरऑल यूनिवर्सिटीज बनी है उन्हीं में हम क्वालिटी और स्टैंडर्ड को इंक्रीज करें। थर्ड पॉइंट में इन्होंने कहा कि under graduate and post graduate के लिए करिकुलम को इंट्रोड्यूस करना चाहिए या मॉडिफाई करना चाहिए जो भी ओवरऑल पहले से है। ठीक है, इन्होंने कहा कि किसी भी कॉलेज को अगर रिकग्निशन देनी है, मान्यता देनी है, तो उनके लिए स्ट्रिक्ट रूल होने चाहिए। ठीक है, ऐसे भी ऐसे ही किसी को कॉलेज को ऐसे किसी कॉलेज को रिकग्निशन नहीं मिलेगा। इन्होंने कहा कि जो सिंडिकेट्स है, सिंडिकेट का मतलब होता है ऑर्गेनाइजेशन, तो उसमें मतलब जो वर्किंग कमेटी है ना यूनिवर्सिटी की, उसमें नाइन टू फिफ्टीन मेंबर्स होने चाहिए। चलो सिक्स पॉइंट में इन्होंने कहा कि जो भी मैट्रिक एग्जामिनेशन है ना, कॉलेज आने से पहले जो भी ज़रूरी है उसका स्टैंडर्ड इंक्रीज करना होगा ताकि कॉलेज में अच्छे बच्चे ही आ सकें। चलो लास्ट पॉइंट में इन्होंने कहा कि जो ओवरऑल इंग्लिश टीचिंग है ना उसका स्टैंडर्ड कहीं ना कहीं हमें इंक्रीज करना होगा। और इन्होंने इंपॉर्टेंस देने की बात कही किसको, जो भी क्लासिकल लैंग्वेजेस थी। ठीक है, क्लासिकल लैंग्वेज कौन कौन सी हैं? Tamil, Sanskrit, Malayalam, Kannada, that kind of thing. चलो then आता है इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट नाइनटीन ओ फोर। तो ये बेसिकली किसके बाद आया? इंडियन यूनिवर्सिटी कमीशन के बाद आया। जो भी उसमें बातें कही गई थी उसको और ज़्यादा सुधारा गया इसमें। इसमें बात की गई कि जो भी लाइब्रेरी फैसिलिटीज़ हैं, हॉस्टल कंडीशन है, उनको सुपरवाइज करने की ज़रूरत है, उन पर ध्यान रखने की ज़रूरत है। इन्होंने कहा कि जो भी इंग्लिश का स्टैंडर्ड है उसको और ज़्यादा अच्छा करना होगा यूनिवर्सिटी लेवल पे। थर्ड पॉइंट में इन्होंने कहा कि टीचर्स ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट को एस्टेब्लिश करना होगा और टीचर्स को अलग अलग लेवल पे ट्रेन करना होगा ताकि वो अच्छे से पढ़ा सकें।
फोर्थ पॉइंट में इन्होंने कहा कि यूनिवर्सिटीज को पूरा हक होगा कि वो टीचर्स को अपॉइंट कर सकें ताकि वो टीचिंग कर सकें और वहाँ पे रिसर्च कर सकें, ठीक है। और टीचर्स को राइट होगा कि वो अपनी लैब्स को, लाइब्रेरीज को मैनेज कर सकें और जो भी ज़रूरी स्टेप्स हैं स्टूडेंट्स में डिसिप्लिन लाने के उनको यूज कर सकें, ठीक है। फिफ्थ पॉइंट में इन्होंने कहा कि जो भी ओवरऑल क्वालिटी है, जो भी ओवरऑल स्टैंडर्ड है हायर एजुकेशन का, उसको बहुत ही ज़्यादा एनहेंस करने की ज़रूरत है, ठीक है। सिक्स पॉइंट में अगेन इन्होंने कहा कि जो भी रिकग्निशन के रूल थे ना उनको और ज़्यादा स्ट्रिक्ट करना होगा ताकि हम उन्हीं कॉलेज को रिकग्नाइज कर सकें जो कि स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग सटीक बैठते हैं या उनमें अच्छे से सभी चीज़ें हैं, मतलब लाइब्रेरीज हैं, लेबोरेटरीज हैं, क्लासरूम्स हैं, that kind of thing. इन्होंने सेवन पॉइंट में क्या कहा, इन्होंने कहा कि जो भी गवर्नमेंट है ना वो सीनेट से, मतलब सीनेट का मतलब होता है प्रबंधकारिणी समिति, एंड सिंडिकेट से ऊपर है, मतलब जो भी यूनिवर्सिटी का ऑर्गेनाइजेशन है ना ब्रिटिश गवर्नमेंट उन सभी से ऊपर है और फाइनल डिसीजन वो भी ले सकती है जब भी उसकी ज़रूरत पड़ेगी। एट्थ पॉइंट में इन्होंने कहा कि जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो भी अपॉइंटमेंट्स हैं, उसमें केवल और केवल यूनिवर्सिटी का हाथ होना चाहिए, ठीक है। मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर और अपॉइंटमेंट को यूनिवर्सिटी संभालेगी, लेकिन कहीं कहीं ना कहीं फिर इन्होंने क्या कहा कि गवर्नमेंट सबसे ऊपर है। I hope आपको समझ में आ रहा है, बिल्कुल सिंपल सा यार। चलो then आते हैं मेरिट्स क्या थी। तो सभी में कुछ अच्छाइयाँ होती, बुराइयाँ होती, तो ऐसा नहीं है सभी काम इन्होंने बुरे किए, कुछ मेरिट भी थी। एग्री एग्रीकल्चर एजुकेशन के बारे में इन्होंने कहा कि एग्रीकल्चर एजुकेशन सिखाना मतलब खेती बाड़ी भी सिखाना बहुत ज़रूरी है। तो ये पहले थे जिन्होंने इस एग्रीकल्चर को स्कूल स्टेज में इंक्लूड किया। इन्हें इन्होंने डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर बनाया और सेंट्रल रिसर्च इंस्टीट्यूट बनाए पुणे में या पूना जिसको कहते थे। और इन्होंने क्या कहा कि इन्होंने कहा कि हर एक प्रोविंस में, इंडिया के हर एक रीजन में एक एग्रीकल्चर कॉलेज होना चाहिए और जिसमें प्रॉपर स्टाफ होना चाहिए और इक्विपमेंट होने चाहिए, ठीक है। मोरल एजुकेशन के बारे में इन्होंने कहा कि हालांकि उस टाइम मिशनरीज थी, लेकिन इन्होंने कहा कि रिलीजियस एजुकेशन कोई भी प्रोवाइड नहीं करेगा और शिक्षा में क्या होना चाहिए, एक सेकुलर नेचर होना चाहिए, ठीक है। स्टूडेंट और टीचर्स को डिसिप्लिन्ड होना चाहिए ताकि बच्चों को अच्छे से मोरल एजुकेशन सिखाई जा सके। क्लियर है। चलो फोर्थ पॉइंट में है कि creation of department of archaeology. तो इन्होंने नोटिस किया कि जो भी इंडियन मॉन्यूमेंट है ना उनका कहीं ना कहीं ध्यान नहीं रखा जा रहा है या उनकी देखभाल अच्छे से नहीं हो रही है, ठीक है। तो उसके लिए इन्होंने डिपार्टमेंट ऑफ आर्कियोलॉजी बनाया, स्पेशल डिपार्टमेंट ही बना दिया और इन्होंने एक एक्ट पास किया जिसका नाम है ancient monument preservation act nineteen zero four. तो इसको एम सी क्यूज के पॉइंट से भी याद करते रहना। चलो then है फॉरेन स्कॉलरशिप पॉइंट फाइव। तो इन्होंने क्या माना कि इन्होंने माना कि टेक्निकल एजुकेशन में बहुत ही ज़्यादा एनहेंसमेंट की ज़रूरत है ताकि इंडिया को और ज़्यादा अच्छा कर सके। और इसीलिए इन्होंने स्कॉलरशिप या छात्रवृत्ति की बात कही ताकि जो भी बच्चे अच्छे हैं, जो स्टूडेंट अच्छे हैं, वो बाहर जाके और ज़्यादा अच्छे से पढ़ सकें या रिसर्च कर सकें। चलो सिक्स पॉइंट में इन्होंने कहा कि ओवरऑल जो एक पोस्ट होनी चाहिए डायरेक्टर जनरल इन एजुकेशन, जो कि ओवरऑल शिक्षा को देखे भारत में, ठीक है। तो ये किसकी then है? ये इन्हीं की देन है। चलो डीमेरिट्स क्या हैं इस इनके? तो इनके डीमेरिट सबसे बड़े यही हैं कि इनकी कॉन्फ्रेंसेस में कोई भी इंडियन नहीं था एक्सेप्ट जी डी बनर्जी और सैयद हसन, जो भी, और इनको भी लेटर स्टेजेस पे इंक्लूड किया गया था, ठीक है। तो सबसे बड़ा ड्रॉबैक या डीमेरिट यही थी। और इनका ड्रॉबैक क्या था? इनका ड्रॉबैक ये था कि ये क्वालिटी को ज़्यादा एनहेंस करना चाहते थे, क्वांटिटी को नहीं, ठीक है। तो कहीं ना कहीं दोनों को इंक्रीज करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन ये नहीं चाहते थे कि और नए इंस्टीट्यूट बनाए जाएं। इन्होंने कहा कि जो पहले से ही इंस्टीट्यूट हैं उनको पहले अच्छा किया जाए, ठीक है। ये ब्रिटिश रूल चाहते थे पूरे एजुकेशन सिस्टम पे, ठीक है। इन्होंने कहा भी ऐसे ही कि जो भी एजुकेशन सिस्टम है उस पर ब्रिटिश रूल होगा या गवर्नमेंट का रूल होगा। इन्होंने और क्या बात कही? इन्होंने कहा कि कोई भी नई यूनिवर्सिटीज नहीं बनाई जाएंगी। और सबसे बड़ा ड्रॉबैक इनका यही था कि इनकी पॉलिसीज क्या थी ना, बहुत ही ज़्यादा सीक्रेट थी या बहुत ही ज़्यादा गुप्त तरीके से की जाती थी और उनकी जो भी रिकमेंडेशंस थी उनको डिस्क्लोज नहीं किया जाता था। और फिर हम भारतीयों को लगता था कि वो कोई ना कोई षड्यंत्र रच रहे हैं या कोई ना कोई कॉन्स्पिरेसी कर रहे हैं, ठीक है। तो ये इनकी डिमेरिट्स थी। चलो then ये कुछ रेफरेंसेस हैं, मैं इन सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप और ज़्यादा अच्छे तरीके से जाके पढ़ सकते हैं। तो lord curzon की एजुकेशन पॉलिसीज में इतना ही। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care.